लाभ और हानि से संबंधित ये हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों। प्रश्न है कि एक वस्तु को सत्तर रुपये अधिक में बेचने पर लाभ नौ प्रतिशत से सोलह प्रतिशत हो जाता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। तो आइए दोस्तों हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। सवाल हम एक बार पढ़ेंगे, दो बार पढ़ेंगे, तीन बार पढ़ेंगे, चार बार पढ़ेंगे और तब तक पढ़ेंगे जब तक हमें समझ नहीं आता, क्योंकि सवाल आपको समझ आएगा तभी आप सवाल बना पाओगे। तो हम लोग यहाँ पे सवाल समझने की पहले कोशिश करेंगे और जैसे जैसे सवाल कहते जाएगा उसका हल वैसे ही निकालते जाएंगे दोस्तों। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि सत्तर रुपया अधिक में बेचने पर लाभ प्रतिशत नौ से सोलह हो जाता है। तो हम लोग यदि लाभ प्रतिशत का अंतर निकाल लें दोस्तों, ये हमें मालूम है प्रश्न से, ये प्रश्न ही में है, हमने ये नहीं लाया है। तो ये सात प्रतिशत हो गया। तो सात प्रतिशत सत्तर है तो एक प्रतिशत कितना हो जाएगा दोस्तों, सत्तर by seven equal to ten. तो हंड्रेड प्रतिशत कितना हो जाएगा दोस्तों, ten into hundred means thousand. तो ये थाउजेंड जो हो जाएगा दोस्तों वो वस्तु का क्या हो जाएगा, क्रय मूल्य हो जाएगा। ये वस्तु का क्रय मूल्य हो गया दोस्तों। बस यही सवाल था और यही हमारा आंसर है दोस्तों। लाभ और हानि से संबंधित ये हमारा दूसरा प्रश्न है दोस्तों। प्रश्न है किसी वस्तु को साठ रुपये अधिक में बेचने पर तीन प्रतिशत की हानि के बजाय दो प्रतिशत का लाभ होता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। ये भी सवाल कुछ पहले ही जैसा सवाल है दोस्तों। वहाँ पे लाभ प्रतिशत बढ़ रहे थे, नौ से सोलह हो गया था, और इस सवाल में आपका पहले हानि होती है वस्तु को बेचने पर और फिर ज़्यादा मूल्य के बेचने के बाद हमें दो प्रतिशत का लाभ होता है। तो हम यहाँ वही काम करेंगे। यदि लाइन ग्राफ के द्वारा हम ये समझे तो यदि वस्तु को ओरिजिन मानते हैं, ये वस्तु का क्रय मूल्य है, तो यदि हमें लाभ होगा तो क्या होगा, इधर होगा। यदि आपको हानि होगी तो नेगेटिव में होगी, यदि आप लाभ की तरफ जाओगे तो पॉजिटिव। तो ये हमारा दो हो गया और ये इधर माइनस थ्री हो गया। तो ये टोटल का डिफरेंस डिस्टेंस जो है ये कितना हो गया, तीन और दो पाँच। तो यही मैं यहाँ पे करूँगा दोस्तों, three plus two equal to sixty, तो five percent equal to sixty, one percent equal to sixty by five equal to twelve, so hundred percent equal to twelve hundred. तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या हो जाएगा दोस्तों, बारह सौ रुपया। इस तरह यही वस्तु का क्रय मूल्य हो जाएगा दोस्तों। इसे हम लिख देंगे वस्तु का क्रय मूल्य, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ये लाभ हानि से हमारा तीसरा क्वेश्चन है दोस्तों। इसमें कहते हैं कि एक वस्तु को उनचालीस सौ रुपये में बेचने पर तीस प्रतिशत का लाभ होता है और तीस प्रतिशत की हानि के वस्तु का मुक्रय मूल्य ज्ञात करें। कहते हैं कि यदि वस्तु को उनचालीस सौ रुपये में बेचते हैं तो हमें तीस प्रतिशत का लाभ होता है दोस्तों। तो यदि उसी वस्तु पे हमें तीस प्रतिशत की हानि होगी तो उस वस्तु का विक्रय मूल्य क्या होगा। तो सवाल काफ़ी इजी है दोस्तों। यहाँ पे विक्रय मूल्य बराबर लिखेंगे उनचालीस सौ, ये जो पहला विक्रय मूल्य है हमारा जिस पे हमें लाभ हुआ, हंड्रेड प्लस थर्टी, क्योंकि हमें इसमें तीस प्रतिशत का लाभ हुआ था दोस्तों, और मल्टीप्लाई हंड्रेड माइनस थर्टी, क्योंकि हमें अब तीस प्रतिशत की हानि हो रही है। तो ये हो गया दोस्तों उनचालीस सौ बट्टे एक सौ तीस गुना सत्तर, तो ये जीरो ये जीरो कट गया, ये हो गया आपको थ्री थर्टीन थ्री था थर्टी नाइन, तेरह उनचालीस, यानी ये हो गया तीन सौ, तो टोटल हो गया इक्कीस सौ। तो वस्तु का विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, इक्कीस सौ। यही हमारा आंसर हो जाएगा दोस्तों।
ये हमारा चौथा सवाल है दोस्तों। सवाल है किसी वस्तु को 560 रुपया में बेचने पर 30 प्रतिशत की हानि होती है, 20 प्रतिशत लाभ कमाने के लिए उसे कितने में बेचना चाहिए? बेचना चाहिए मीन्स उस वस्तु का विक्रय मूल्य निकालना है दोस्तों। कहते हैं कि वस्तु को जब 560 रुपया में आदमी बेचता है तो उसे 30 प्रतिशत की हानि होती है। यदि वही व्यक्ति उसी वस्तु को पे 20 प्रतिशत का लाभ कमाना चाहता है तो उसे वो वस्तु को कितना में बेचेगा? सिंपल सवाल है दोस्तों। सोल्यूशन में आ जाते हैं। यहाँ भी हमको विक्रय मूल्य निकालना है तो हम लिखेंगे विक्रय मूल्य। तो पहला कितना है 560 बटे यहाँ पे क्या होती है दोस्तों, हानि होती है, तो माइनस गुना हंड्रेड। यहाँ पे अभी कितना निकालना है, लाभ। ये जीरो ये जीरो कट गया दोस्तों, ये सात अट्ठे छप्पन, ये अस्सी हो गया, बारह अट्ठे छियानवे, ये नौ सौ साठ हो गया। तो हमारा आंसर हो गया नाइन सिक्सटी। लाभ हानि से संबंधित ये हमारा पांचवा सवाल है दोस्तों। सवाल है कि एक वस्तु को बारह प्रतिशत की हानि पर बेची गई, यदि यह छः सौ तीस रुपये अधिक में बेची जाती तो छः प्रतिशत का लाभ होता। वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। तो इसका सोल्यूशन कैसे निकलेगा दोस्तों, ये देख लेते हैं। तो कि हमारा डिफरेंस कितना है, तो बारह प्लस छः और इक्वल टू छः सौ तीस। ये प्रश्न से ही है दोस्तों, ये हमने कुछ नहीं किया, ये प्रश्न में ही लिखा हुआ है। ये मैंने आपको बताया था कि यदि इसमें आपको समझने में दिक्कत हो तो क्रय मूल्य को ओरिजिन मान लो, हानि होती है और लाभ होता है, तो इधर बारह है इधर छः है, दोनों का डिस्टेंस निकालो, अट्ठारह होगा दोस्तों। तो यहाँ भी हमारा क्या होगा, एटीन परसेंट, ये छः सौ तीस हो गया। यदि आपको वन परसेंट निकालना हो तो छः सौ तीस बट्टे अट्ठारह, और यदि आपको हंड्रेड परसेंट निकालना हो यानी जो वस्तु का क्रय मूल्य है तो छः सौ तीस बट्टे अट्ठारह गुना हंड्रेड, तो ये आपका हो जाएगा पैंतीस गुना सौ, यानी पैंतीस सौ। यही वस्तु का क्रय मूल्य हो जाएगा दोस्तों, और यही हमारा आंसर हो जाएगा। ये हो जाएगा वस्तु का क्रय मूल्य।
आपको सवाल समझना पड़ेगा दोस्तों, उसके बाद ही आप सवाल बनाओ तो वो अच्छा होगा, तो ही जाके आप आगे बढ़ते जाओगे। सवाल का पैटर्न एक ही रहता है, सिर्फ सवाल को थोड़ा सा घुमा दिया जाता है दोस्तों, तो वो आप समझने की कोशिश करो कि सवाल को कैसे ये लोग घुमा रहे हैं। बस यदि आपको ये समझ आ गया तो सवाल खुद ही बन जाएगा दोस्तों।